Hello everyone, welcome to my channel Live Young and Creative और इस वर्ट आप सभी मेरे टेरस कारण पे हैं मेरे टेरस कारण बहुत ही खुबसूरत है और आप सब को भी ये उतना ही पसंद आ रहा होगा और इस छोटे छोटे कलाफुल फ्लार्स इस पूरे गार्डन में मेरा फेवरेट पार्ट है मौसम और टाइम चाहें जो भी हो, मेरा गार्डन हर वक्त इतना ही रिफ्रेशिंग लगता है बट एक वो कोना जो आप देख सकते हैं जो कि पानी के टंकी के नीचे वाला छोटा सा एरिया है बड़ा ही बेकार सा दिखता है और उसकी हालत अभी आपके सामने है तो चली देते हैं इस पूरे छोटे से एरिया को अच्छा सा मेकोवर तो सबसे पहले मैंने इस एरिया को क्लीन किया दिवार पे फ्रेश ब्लू कलर चड़ाया और तूटी दे चौकी को रिपैर किया फिर मैंने चौक से इस पेड़ को दिवार पे ड्रॉ किया बहुत सिंपल ट्रॉइंग थी टॉप से लेके बॉटम तक और टीटेल्स में मैंने दू अच्छे प्यारे प्यारे लैंटन्स भी बना दिये अब आए इसको पेंट करने की बारे अब जब भी ऐसा प्रोजेक्ट करें प्लीज बहुत पीशिंस के साथ करें और हो सके तो अपने फैमली मेंबर्स को भी इसमें इंवाल्व करें कर दो सकता चाल से अपने करिट कर दो सौन्स भी ऑ ket दो तो मेरे दिस्क्रिप्रिप्रिप्राइब करें तो आप इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्रिप्रिप्राइब दून सकते हैं या फिर ऊपर दिये वे लिंक पे भी क्लिक कर सकते हैं यह बॉटल चंडलियर बहुत ही प्यारे लगते हैं और रात में तो इसके रंग बिरंगी रोशनी से पूरा एरिया तम से जगपका उठता है फिर मैंने इस पेस को थोड़ा ट्रडिशनल लुक देने के लिए मैंने कॉमनली मिलने वाली लांटन्स का यूज गया तो पहले आप इसके लांप को क्लीन करके पेपर टेप से अपने मन चाहे डिजाइन में कवर कर दे एंदेन फेविक कॉल एंद ग्लिटर का जादू देखे प्लीज जो मैंने ट्रिक दिखाया है वही यूज कीजिए यूजिकि मैंने और भी ट्रिक्स यूज किये थे एंद आट फेल्ड लेट इस ग्लिटर ड्राए और एक बर सूप जाने का वीट करें बहुत कैफले आप इस पेपर टेप को पील करें जहां भी डिजाइन भी निखल जाए तुरां तुरां तुसे एक चोटा साथ टाच आप दे देए आप चाहें तो पीछ वाले स्पेस में कलर भी कर सकते हैं मैंने ब्लू कलर का ग्लास पेंट यूज किया था और उपर के टॉप वाले स्पेस से आप इसमें नॉर्मल फेरी लाइट को आड़ कर दीजिए नाँ असेबलिंग तैम सबसे पहले मैंने उस पेस में उस गड़े को आड़ किया this corner tables I不知道 from Amazon value for money now let's plant the DIY hanging bottle lights they're amazingly pretty perfect now let's light up the lanterns now let's decorate the corner table this is a perfect reading corner so books are necessary this DIY tape corner lamps I have made myself using dahi handi, puja ka dhaliya and result is in front of you if you like this, you can also make this step by step process in the description box or you can also click on the link this corner table lamp is perfect and it works very well here a reading lamp now let's add few more details and then a little bit of greens you want candles you can add some small and bitter core pieces I think this was one of the best DIYs of this project now let's make the space more comfortable and my love for plants is unending I have added two plants here too now let's have a look finally the place is ready and this has become the favorite part of our home everybody is loving this corner this was an extreme DIY makeover but the results are magical I have made one of the elements of this one of the elements I have made one of the elements of this one of the elements including this cheek I have made one of the elements of this one of the elements of this one of the elements of this जा जाओवाब दोगधी से ले जाओवाएद है अजय को इसलिए को टूलका दो है अगर आपको यह विडियो पैसंद आया हो तो प्लीज यूख शेर अन सब्सक्राइब और एंद सब्सक्राइब and also hit the bell icon Thank you for Watching and please leave your feedback on the comment section Until next time, Goodbye